इसमिल्लाह, इसमिल्लाह, असलाथ वस्टामाला रसुलिल्लाह, व्माला अलीजी वसाहिए आमालाथ, मुफकरम वेलेवोगो दोश्के, चुनी की बहुत से प्रस्म हैं, माल के चो, दौरत के चो, दिन के चो, चो, अष्टे गढ़ाने वारे, इस गढ़ाने वारे, दिल के चोर, कुछ लोग अपल के चोड होते हैं, जिसके हम př ो माह की चोरी, अक्ल की चोरी यह सबसे पतरनाब है, माह की चोरी बहुत हरकी है इस चोरी के मिकाड़ियों में, अक्ल को लूटना यह बहुत पतरनाब चीज़ से है। अब देखिये एक विज़ग आदमी जा रहा था, मेंदा लेवी जा रहा था, जारत बकरानी के जा रहा था, चार चोरी ने सुछा, अक्ल के मान को चोरी करनी है। कि जो मान ले जा रहा है बकरान ले जा रहा है ये मेंड़ा इसकी चोड़ियां भी कर दी है तो उन्होंने ब्लानिंग बनानी और चार चोड़ों ने कहां महाल अगला कुणकर पर बढ़ेंगे और इसकी दुमाग की चोड़ी करेंगे कि आप में बुजरुक बिचाने मेंडा लेकर आगे बोड़ें तो मेंडा है तो आगे चलेएं दुसरें ने तीसरें ने चुन्तें में भी कहा कि बुजरुक आप ये क्या उतका साथ लेकर जारहें उसे अपनी अतल पर समझा कि मेरी अक्ल में फ़ितूर तो नहीं है, अपनी अतल पर शक होने लगा और सुछने लगा वाक्यी में कुट ले जा रहे हूं। आंक से देव रहा है, मेंडा है, लेकिन दिमां ऐसा माल दिया गया उसका, मत ऐसी माली गई, कि वो समझने लगा है, वाँ कहीं खुटा ले आ रहा है। कहा उस चंग के चोड़ से कहा देवी जी, गलती से मैं बजाएं विड़ा दाने के कोटा साथ आया हूं, उसे गलती हो गई है, गर मैं ने छोड़ दिया है। अजिनी हाल गाएं, कि अग्दलों की चोड़ी होती है, माह की चोड़ी होती है। अब वाँ के जन्हें से खौफ और दाशन को पहला कर, और जनसरत चीज़ां को पहला कर, कि लोग अपन माहूफ हो जाता है, अपन समझने की पाति क्या हो रहा है। हकीकत, किसी गर्ण चीज़ को हकीकत समझ लिया जाता है। यह मश्यूर जो यह फिर माइदा के अवला नाम से, अच्छे चीज़ नाव्यवान पहां ने देखा कि अपने इंटरू में कह रहे हैं कि अखिकत है, सही बात है, अक्ल माहूफ हो जाती है। 1177 से यह बात हो रही है कि मगर्व में यही चीज़ की, मगर्व और यहूदी खुस्छान यहूदी नों यह फिरीष जीज़ की, इसका इस्तेमाल किया, इसलाम हो रहा है, इसलाम का खौफ लोगों के अंदर डाला जाएं, मुसल्मानों का खौफ पै़जा किया जाएं, और और वावावजो पहलें अख्वावें कि जाएं कि लोग उसको सही समझें लगें और ख़कीकत पर उसको मामूल करने लेकी बात लिया है मैं यह सही रहे समझने लीगी इसलाम हो विया अंचकोगिती है इसलांब गदेमागी और मिसल्मान उसकर पर जैना इसी बड़े सहावी ने, बड़े फुक्किर ने, फ्रेंग हरपर्ट में बहुत अच्छी बाद के वो कहता है, Fear is the mind killer, fear is the mind killer, खौफ इंसान के लोगों को माउफ करके रख देता है, इंसान सुचने के खबी नहीं होना, ऐसी खौफ और ऐसी दाशत पहलाएं जाएं, मुसलमान थे, गंदे के जब मैं आज से पंदरा साथ पहले आया, तो लोगों ने, मेरे खांदान वारों में मुझे रोका बढ़ता की जा रहा, बढ़कर बहुत हो, दाशत की जमीन, आप सब दाशत की रहते हैं, यह लोगो ने, आखंदान वारों में रोका बढ़ जाएं, तेकि उसको गुर्णमें नागरी मिने वाली थी का मुझे जाना आए, और यह करा की हुआ है, मुसलमान मुझे एक महिए तक मैं होष्चल में रहा, होष्चल से बाहरों में तता मुझे रहता था, यह हौँ, मुझे जब यह हमारी इस शेर में आई तो क्या हालत था उनका आने के बात बुड़ी मिल गए, उनका जहीं क्या बन हो गया, मेरे अजीजों, फ्रांसिस इंफर किरीन में इसे, वन्नीस सद्याडना में इसको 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 इस्तमान किया था, और 12 स्टम्बर की बात कि इसका और इस्तमान होने लगा, और तक पस इसका इस्तमान होने लगा, मेरे अजीजों, जी इस्लाम ओफ हो गया, इस्लाम और इस्लमान से खोब, इसे यहूदियाँ ने और मगर्द ने इसे पड़्दा किया, हाँ, जब केमिलिजन और इस्लाम की कश्मकश जब इस्तमान को पहुंची, तो उनने सुचा कि हमें और एक गश्मन पड़्दा करने की जरोड़त रहे, और उस्तम से मारा खत्रा हमरे इस्तमान है, अब इस्तमान के खिलाफ, उमरे प्रोपगंडेश शियू कर दिये, और घरस अब वाहें इस्यो कर दी, फिल्मों, स्विमों के जरिये से, गोमिस के जरिये से, और ऐसी किताबों के जरिये से, उस्तमान को इस्तमान करके, तो ऐसा माहुन पड़दा क्याने के लोगों के अंदर खौन बैल गया, मेरे अजीज़ों, उस्तमान के लिए स्विमों के लिए स्विमों के लिए अपने स्यासी मफादात के लिए के माहुन पड़दा करते हैं, कि आप लोगों को अपस नड़ाओ, मेरे रिजीज़ों इस्नाम, दो अफ़राद के लंड़ने को इस्नाम पसंद नहीं करता, मिया बीरी के खिलाफात को पसंद नहीं करता, एक छोटे से घराणी और फैमली के आप लिए को पसंद नहीं करता, और इसमें जूट बोलने को जारिस खरार देता है, जो अपराद, जो खांदान, बीरी और शवर को मिलाने के ये कहता है कि जूट बोलिए, ताकि जो मिल जाएं तो जो कहनेटी जो परी कों में वापस में लिखाने के लिए आदमी बजाए जूट बोलने के, बजाए जूट बोलने के सच को बढ़ा जूट को तदिक कर दें, इससे बड़ा इतना बड़ा जूँ होगा, अल्खब को आया लुल्लाह, महुलत खुदा, खुदा का परिवार है, वाहब अल्खब कि लवा, खुदा की परिवार में खुदा का सबसे मखूल हुआ है, जो भी महुलत को जिएदा वाइदा पुचाने मारा है, इस्लाम को दो अफराग के एकिलाफा पसंद नहीं है, तो इत्मी बड़ी कौमों को अपस में गड़ाना, अपस में गड़ाना और रहुरत पड़ा करना, कि इतना कि किस गर्द्या माँ पसंद है इस्लाम के मश्थी, मेरे अजीज़ों, इस इस्लाम उन्फोवियां को पड़ा करने का इतना सबब मीडिया दिन है, पर िकितो पर देखे होंगे, लोग अमशाच के होंगी हिंटर आ रहा है, फिल्म देखकर आ रहा है, और मीडिया वाले बट wizard कर पुष्वूज रहे हैं इंसे, क्या बटा ये, क्या बटा ये . केसे खौम और महश्र पैता करते हैं, और मीडिया ने बहुत बड़ा सबब बनता है इस माश्चत को पहलाने का, इस तहश्चत को पहलाने का सबब बनता है इसलाम, मेरे अजीजों, इसका बहुत बड़ा सबब जहालत है, नावाखिफियत है, इसलाम से नावाखिफियत, इसलाम की तारिमा से नावाखिफियत ना वान बगत वहना यह इसका सबसे बड़ा सबत है। गट्रिया इंसान मादूर उन ने मायच्छ वहा है। इपल वियर वाद्यार पे इन्होंने ओफ। लोग जिन लोग जिनके लोग से ना माकिन होएं इसे डरने लगते हैं खौफ़ गाने लगते हैं। तो जहा अलक है, इसका सब्सक्राइब होगा लुख सो हुआ अपने रुख़ा अधिरान किस था ना वाकित है . छोड़े बात छोड़ें, विरादराने वद्रण की बात छोड़ें, हमारे इसलाम मुसलमानों के नौजवान, मुसलमान के सचा इसलाम से नवापित हैं, अब भूर कीजी, एक शूमें, एक नौजवान मुस्तिम नड़का सब कुछ जवाब देता है, इसलिया बड़ की से सरच ना बलत है, तो हमारे विचारी विरादरान वत्न, हमारे लिदू भारी ओ किसक्प्राश ढमला है? हम तो कहीते हैं कि अल्से 2 पुर्णा मल चाहिए, और ऐसे लग़ों को गना करने इसलाम की का थिमास से आगाह करना चाहिए जो करने की जरत हे। लो डियोक पिल। हम सबसे बड़ा सबफ है। Lord Manaman, सब्स्यरा सबद को इस Moo Smith को बड हमारी अपनी सबसे बड़ी ऑगती है कि हमने बाधन सबस्क्रान को, अबने एक आपने आउलाग को और अपने प्रदा क pessoa बचाम को आगाही नहीं दी जो मतितनीındें चीज मेरैं आजी क्याकुत अपने विर अपने लोग सब घ्रेया और इसलाम को बतनाब करने वाले ऐसे लोग भी सबब हैं जो विसना की कारवाई नहीं हो रही थी अभी चंद सारों पहले तो वहां के वरांस के पांच अख़ारात में अब बड़े बड़े आर्टिकल लिखिया और कहा मुसल्मानों को हमारे शेह में आनेज दिनाने चाहिए यह कुछ दो जो आटे में नमक के बराबर आएं माँ आए धीज हीएं क्यों आटे में नमक के अपनी हैश्यत अपनी अहमियत लेकिन गिलते वर्तार के लिए हम कहने आटे में नाप के बरावर कि उसों कहते हैं चामल कैसे पकाई देखने के लिए देखी चंद चामल अगर पके हुए हैं तो समझी पूरा पुरी हांडी पके हुए हैं इसला की इंसालेगी देते हैं गलत है कुछ लोग संधिरें जो इसलाम को बदनाम करने वाले हैं और ऐसी विए दिखाने वाले कि इसलाम के नाम पर रोगों को परत्त करने वाले और ऐसी विए पहलाने वाले यह सबब है इसलाम का लोगों के अंदर खौप और पहशत परता करने के इसका सलावती है तो ऐसे दोगों कि अभी हाथ थामने की ज़र बड़त है, मुस्दिन सोसाइटी एक कष्टी है, मैं तो कहता हूँ, इंसानी कष्टी है, इंसानी कष्टी, कोई ऐसे सर्गुरेजर जो इस कष्टी में छेद रगाने की कोशिश कर रहे हैं, उनका हाथ पकड़ कर, उन्हें कष खुद खफ हो जाएं, खुद तर्याबुद हो जाएं, पुरी कष्टी को दुगोने का सबब ना बने, पुरी इंसानियत की हलाकत का सबब ना बने, पुरी मिलत की तबाई का सबब ना बने, तो ऐसे दोगों को पकड़ कर, कहने जो कष्टी में छेद लगा रहे हैं नीच पहलाएं, हम अब अखलाब, अला किर्दार के जरी सुसारीझी को बताएं, मुसल्मान ये हैं, मुसल्मान भी होता हो, मुसल्मान ये हैं, अथलाब, अला अखलाब को हम जाहिर करने की जरूरत है, पर माशाÁललभ, इसको और मुझून करने की ज़रत है। जब ये बेतारी हम पहलाएंगे, इंसानियत की खिद्मत करेंगे तो फिर इंसानियत का दिल नर्म होगा। देखिए मेरे अजीसों, हमारे अपनी विलादायने बतन पर नर्म दिल की है। मौना जरादुदीन उमरी साहब ने बहुत अच्छी आप कहिए है। मौना जरादुदीन उमरी साहब रम के जाले करते हैं। ए ये हिंदस्तानी आम बड़ी नर्म दिल की है। फत्ताउं को पूछती है, गरफतां को पूछती है। जिन चीनों से नफ़ा है भायदा है जिन चीनों से खूबत इसकी आगे सरीन होगा भी छुटाए है क्या ऐसी मौन्ो हम राम नहीं कर सकते है ऐसी मौन की सेवा है और खिद्मक कर के हम उनको राम नहीं कर सकते अग जानवरों को, हूं अगर झानवरों को इंसानियत की सेवा, इंसानियत को साथ देना और इंसानियत को अपनी तालिमात से आगा करके, क्या हम उनके दिल को राम नहीं कहा सकता, क्या ही इस पहले इस पहलने वाले होफ पर हम जगन नहीं लगा सकते। मेरे अजीदों, आज बेदारी की जरुवत है, बेदारी की जरुवत है, और ऐसे इस लोगों को क्या हाथ पकड़ने की जरुवत है, क्या करवें इस उस काम, माशारा कहां जा रहा है, मिल्लत कहां जा रही है, इंसानियत कहां जा रही है, हम अपनी तरती की फुर्चित के पर्यवार है पाहब लुखल के लगमा खुदा के पर्यवार में खुदा के सुबसे महभूब हुआ है जो जो अपने भाईयों को ज्यादा नभा पहुंचाने वाला है तो ये कुछ बाती थी खालात हजरा के नहीं से तो हमें आपके सामने थी अबना सुबसे स्यवार में लुख जो ये लिए नफह लाएध मया है तो जान एके सक्था धाला के साफ कि आजुदा के